बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students. Student states of matter का टॉपिक हमारा कंटिन्यू था और स्टेट्स ऑफ मैटर के टॉपिक में अब जो है उस टॉपिक को आगे फर्दर कंटिन्यू करते हुए Liquid State Of Matter को मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। Liquid State Of Matter में स्टूडेंट सबसे पहले मैं यहाँ पर विस्कोसिटी आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा। स्टूडेंट विस्कोसिटी के हवाले से पास्ट ईयर्स में जो एमसीक्यूज़ बने उसमें जो सबसे पहली बात, किसी भी शॉर्ट नोट वाले टॉपिक को जब आप पढ़ते हैं एप्टीट्यूड के एस्पेक्ट में, तो सबसे पहले आपको उसकी डेफिनेशन पता होनी चाहिए। तो विस्कोसिटी की जब स्टूडेंट हम बात कर रहे हैं, विस्कोसिटी की बात करते हुए आपको सबसे पहले इसकी डेफिनेशन पता होनी चाहिए। जो डेफिनेशन विस्कोसिटी की है, resistance in flow of liquid. Liquid को मूव करते हुए जो रेजिस्टेंस फील होती है, उसके मॉलिक्यूल्स को जो रेजिस्टेंस लगती है अपनी मूवमेंट के दौरान, वो रेजिस्टेंस जो कि लिक्विड मॉलिक्यूल्स फील करते हैं अपनी मूवमेंट के दौरान, उसी को हम क्या कहते हैं, विस्कोसिटी कहते हैं। अच्छा, विस्कोसिटी का जो डायरेक्ट रिलेशनशिप है स्टूडेंट वो आपको पता होना चाहिए। विस्कोसिटी का रिलेशनशिप जो डायरेक्टली तौर पर है वो है इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस से। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस मतलब जो लिक्विड मॉलिक्यूल है और जो दूसरा लिक्विड मॉलिक्यूल है उसके दरमियान में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, मैं यहाँ पर उस इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स की बात कर रहा हूँ। अगर intermolecular forces of attraction greater हैं, ठीक है, यानी कि अगर intermolecular force of attraction stronger है या फिर intermolecular force of attraction greater है, ग्रेटर का मकसद है काउंट्स में ज़्यादा, स्ट्रॉन्गर का मकसद है जितनी है उसकी स्ट्रेंथ को अगर कंपेयर किया जाए, ठीक है, ये बात मैं कर रहा हूँ आपसे। स्ट्रॉन्गर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है या फिर इस, अ, जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेज है वो बहुत ज़्यादा इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है, तो उन लिक्विड्स के अंदर विस्कोसिटी क्या मिलेगी आपको, ग्रेटर मिलेगी। मतलब उनके मॉलिक्यूल्स को जो विस्कोसिटी फील होगी, मतलब रेजिस्टेंस जो फील होगी अपने फ्लो के दौरान, वो फ्लो के दौरान रेजिस्टेंस उन्हें ज़्यादा लगेगी, ठीक है।
अच्छा, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स खुद इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसके, टेम्परेचर के। टेम्परेचर को अगर मैं इंक्रीज करूं तो विस्कोसिटी क्या हो जाती है स्टूडेंट, विस्कोसिटी डिक्रीज हो जाएगी। कैसे डिक्रीज होगी? टेम्परेचर अगर मैं इंक्रीज करूंगा तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है वो क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, क्योंकि इन दोनों के दरमियान में रिलेशनशिप कैसा है, इनवर्स रिलेशनशिप है। टेम्परेचर को डिक्रीज करने से इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या हो जाएगी आपके पास, वीक हो जाएगी। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वीक तो विस्कोसिटी भी क्या हो जाएगी आपके पास, डिक्रीज हो जाएगी। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट है बेसिकली विस्कोसिटी के रिलेशनशिप का टेम्परेचर और इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस से। यहाँ पर एक रीजन जो आप लोग इंटर की क्लास में पढ़ते थे student, grade thirty oil is less viscous than grade forty oil, ठीक है, यानी कि जो ग्रेडिंग हम करते हैं बेस, विस्कोसिटी की बेसिस पर, ठीक है, एक फिनोमिना है जो कि ऑयल के लिए इस्तेमाल होता है, grading of oil. Basically thickness of oil को डिस्कस करते हैं। तो ग्रेड थर्टी ऑयल और अगर ग्रेड फोर्टी ऑयल, एक है ग्रेड थर्टी का ऑयल और दूसरा है आपके पास ग्रेड फोर्टी का ऑयल, तो विस्कोसिटी अगर मैं डिस्कस करूँ तो ग्रेड फोर्टी वाले में विस्कोसिटी ज़्यादा होगी और ग्रेड थर्टी वाले में विस्कोसिटी कम होगी। ठीक है, तो ग्रेडिंग और विस्कोसिटी का भी रिलेशनशिप डायरेक्ट है। ठीक है, अच्छा, विस्कोसिटी की जो यूनिट है स्टूडेंट, जो कि एमसीक्यूज है पास्ट ईयर में आपसे पूछी भी जा चुकी है, विस्कोसिटी को आप पॉइस में भी एक्सप्रेस करते हैं, सही है, और वन पॉइस आपके पास जो स्टूडेंट वो इक्वल होता है वन ग्राम पर सेंटीमीटर के, सही है, किसके इक्वल होता है, वन ग्राम पर सेंटीमीटर के। अच्छा, मल्टीपल यूनिट आप इसकी भी यूज कर सकते हैं। मल्टीपल यूनिट से मुराद आप जो है सेंटीपॉइस भी यूज करते हैं कुछ जगहों पर, जहां पर विस्कोसिटी को कम वैल्यू अगर दी जाए तो उससे आप दिखाने के लिए सेंटीपॉइस का वर्ड यूज कर देते हैं, या फिर आप इसे मिली पॉइस में भी मेजर कर दें। ठीक है, यानी कि पॉइस और उसके मल्टीपल्स। ऐसा यूनिट इसकी क्या है, सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल में विस्कोसिटी को हम कैसे लेते हैं, newton second per square metre student, ये यूनिट याद रखनी है आपको, newton second per square metre, यानी कि N dot S dot metre inverse जिसे हम कह सकते हैं। This is the SI unit and this is very very important with respect to your MCQ student. ठीक है, कि विस्कोसिटी की एसआई यूनिट क्या है, newton second per metre square. अच्छा, यहाँ पर एक इंटर कन्वर्जन स्टूडेंट आपकी बुक में मौजूद है जो कि पास्ट ईयर में आपसे पूछी जा भी चुकी है कि भाई वन सेंटीपॉइस किसके इक्वल होता है, वन सेंटीपॉइस इक्वल होता है exponent minus three newton second metre inverse के। ठीक है, वन सेंटीपॉइस किसके इक्वल होता है, exponent minus three newton second metre inverse के। अच्छा, अगर मैं इसे पॉइस में कन्वर्ट करना चाहूँ, सेंटी का मकसद होता है एक्सपोनेंट माइनस टू, तो ये हो गया one exponent minus two पॉइस किसके इक्वल हो गया आपके पास, exponent minus three newton second metre inverse के, ठीक है। अब मैं पॉइस और newton second per metre square का रिलेशनशिप निकालना चाहता हूँ तो यहाँ एक्सपोनेंट माइनस टू मल्टीप्लाई में, उधर जाएगा डिवाइड में हो जाएगा, तो यहाँ पर रह जाएगा वन पॉइस, ठीक है, इज इक्वल्स टू ये हो गया एक्सपोनेंट माइनस थ्री, नीचे डिवाइड में चला जाएगा एक्सपोनेंट माइनस टू, और ये हो जाएगा newton second dot metre inverse, ठीक है। एक्सपोनेंट माइनस टू ऊपर चला जाएगा तो एक्सपोनेंट प्लस का टू हो जाएगा, माइनस थ्री प्लस का टू क्या होगा, यहाँ पर आपके पास बचेगा माइनस वन। तो वन पॉइस आपके पास जो है one exponent minus one newton second metre inverse के इक्वल होता है, ठीक है। किसके इक्वल होता है, न्यूटन सेकेंड मीटर इनवर्स के, जिसे आप 0.1 न्यूटन सेकेंड पर मीटर इनवर्स भी लिख सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट। वन पॉइस किसके इक्वल होगा, वन पॉइस आपके पास 0.1 न्यूटन सेकेंड मीटर इनवर्स के, अ, मीटर स्क्वायर इनवर्स के इक्वल होगा, ठीक है। One poise is equal to 0.1 newton second per square metre या फिर न्यूटन सेकेंड मीटर इनवर्स का स्क्वायर, ठीक है। अच्छा जी, विस्कोसिटी का जो चार्ट है स्टूडेंट आपके पास, वो आप अपनी बुक में देख सकते हैं। और टेम्परेचर को जब हम चेंज करेंगे तो टेम्परेचर को चेंज करने से आपके पास विस्कोसिटी पे क्या होगा, फर्क पड़ेगा। अच्छा, सबसे ज़्यादा जो आपकी बुक में जो, अ, कंपैरिजन दिया गया है स्टूडेंट, वो ग्लिसरीन, वाटर, इथाइल अल्कोहल और एसीटोन के दरमियान में दिया गया है। किसी भी टेम्परेचर पर आप चले जाएं, ग्लिसरीन का सबसे ज़्यादा होगा, लेकिन बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर पर ग्लिसरीन क्या हो जाती है स्टूडेंट आपके पास, इसके मॉलिक्यूल बहुत ज़्यादा टेम्परेचर बर्दाश्त नहीं कर पाते, सही है। तो इसको हम हाई टेम्परेचर पर इसकी विस्कोसिटी नहीं लेते क्योंकि इसके मॉलिक्यूल डिकम्पोज हो जाते हैं। ग्लिसरीन सबसे ज़्यादा रखते हैं स्टूडेंट। ग्लिसरीन के बाद जो है आपके पास वाटर हो गया, ठीक है, ग्लिसरीन के बाद वाटर, और वाटर के बाद जो है स्टूडेंट आपके पास इथाइल अल्कोहल होगा। इथाइल अल्कोहल के बाद जो है स्टूडेंट आपने एसीटोन को लेना है, सही है। सबसे ज़्यादा ग्लिसरीन, उसके बाद वाटर, उसके बाद इथाइल अल्कोहल और उसके बाद acetone. So glycerine, water, ethyl alcohol and acetone, ये आपके पास किसके लिए है स्टूडेंट, ये आपके पास है विस्कोसिटी के डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स हैं आपके, ये सॉरी विस्कोसिटी के डिफरेंट डिफरेंट आपके पास मेजरेबल थिंग्स है कि भाई सबसे ज़्यादा किसका, उससे कम किसका, उससे कम किसका और उससे कम किसका। ये स्टूडेंट इसका स्क्रीनशॉट ले लें जल्दी से। ओके, तो स्टूडेंट स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा। और अब जो है हम, अ, एक और एक छोटा सा टॉपिक है आपके पास लिक्विड के अंदर, और वो टॉपिक है आपके पास सरफेस टेंशन का। मैं उसको अब आपके साथ डिस्कस करने लगा हूँ, ठीक है। सरफेस टेंशन, ओके जी, तो सरफेस टेंशन क्या होता है स्टूडेंट? यहाँ पर स्टूडेंट जो टेंशन का वर्ड है, टेंशन स्टैंड्स फॉर फोर्स, और सरफेस टेंशन का मकसद है सरफेस पर लगने वाली फोर्स। और जब हम लिक्विड मॉलिक्यूल्स की बात कर रहे हैं तो लिक्विड मॉलिक्यूल्स के सरफेस पर जो फोर्स लगेगी उस फोर्स को स्टूडेंट बेसिकली कहा जाता है सरफेस टेंशन। यानी कि जो लिक्विड के मॉलिक्यूल्स ऊपर की तरफ मौजूद हैं, सरफेस पर मौजूद हैं, उन मॉलिक्यूल्स की यहाँ पर डिस्कशन की जाएगी। ठीक है, जैसे कि एक मॉलिक्यूल यहाँ पर आपको नजर आ रही है, दूसरा मॉलिक्यूल हो गया सरफेस पर, यह तीसरा मॉलिक्यूल हो गया, ये चौथा मॉलिक्यूल है, और ये अंदर की तरफ मॉलिक्यूल्स मौजूद है। जो बिहेवियर होता है ना स्टूडेंट सरफेस वाले मॉलिक्यूल्स का, वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है बनिस्बत उन मॉलिक्यूल्स के जो कि वाटर के इनसाइड पड़े हुए होते हैं। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए because वो मॉलिक्यूल जो सरफेस पर स्टूडेंट मौजूद है उसे हर डायरेक्शन से प्रॉपर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स नहीं लग रही, बैलेंस करने के लिए उसके ऊपर फोर्स हर तरफ से मौजूद नहीं है। जैसे उसको लेफ्ट साइड, राइट साइड और बॉटम की साइड पर तो फोर्स लग रही है, लेकिन उसको टॉप साइड पर कोई भी फोर्स नहीं लगती। ठीक है, जबकि अगर हम उस मॉलिक्यूल के डिस्कशन करें जो कि इनसाइड द वाटर मॉलिक्यूल यानी अंदर की तरफ मौजूद है, for every direction he is accompanying a force, it is accompanying force, यानी कि हर डायरेक्शन में उसे क्या लग रही है स्टूडेंट, हर डायरेक्शन में उसे फोर्स लग रही है। मतलब उस पर जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस लग रही हैं वो सरफेस वाले मॉलिक्यूल के लिहाज से ज़्यादा भी हैं और बैलेंस्ड फोर्स लग रही है। मतलब अगर नंबर ऑफ फोर्स को डिस्कस करें तो स्टूडेंट यहाँ पर नंबर ऑफ फोर्स ग्रेटर, वो मॉलिक्यूल जो कि सरफेस पर मौजूद है उस पर नंबर ऑफ फोर्स क्या है, स्मॉलर। ठीक है, उसके अलावा नंबर ऑफ फोर्स ग्रेटर हो गया तो it means कि इसके ऊपर जो स्ट्रेंथ लग रही है वो ग्रेटर, और यहाँ पर जो मॉलिक्यूल है ये वाला सेंटर वाला, इसके ऊपर जो स्ट्रेंथ लग रही है स्टूडेंट, ये स्ट्रेंथ क्या होगी इसके ऊपर स्मॉलर होगी। अभी आपने पढ़ा था स्टूडेंट टेम्परेचर बढ़ाने से क्या होता है, टेम्परेचर बढ़ाने से होता यह है कि इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेज आपके पास वीक होना शुरू हो जाएंगी। ठीक है, तो जो मॉलिक्यूल सरफेस के ऊपर पड़ा हुआ है या जो मॉलिक्यूल सरफेस के नीचे की तरफ पड़ा हुआ है, ये सारे मॉलिक्यूल्स के ऊपर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस क्या होना शुरू हो जाएंगी, वीक होना शुरू हो जाएंगी। सही है। तो स्टूडेंट यहाँ पर जो सरफेस टेंशन का वर्ड है, ये सरफेस टेंशन का वर्ड है किस लिए? फोर्स पर यूनिट लेंथ और the energy per unit area.
ये बेसिकली सरफेस टेंशन की डेफिनेशन है, फोर्स पर यूनिट लेंथ, ठीक है, या फिर energy per unit area is called surface tension. मतलब कितनी एनर्जी यूटिलाइज हो रही है सरफेस एरिया जो आपने लिया है, यानी कि ऊपर जो सरफेस है वाटर का, उसमें जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं उनको नीचे की तरफ खींच के रखने के लिए जो एनर्जी इस्तेमाल हो रही है that is actually a surface tension. या फिर वो तमाम के तमाम फोर्स जो कि सरफेस वाले मॉलिक्यूल्स को इस पूरी लेंथ के ऊपर जो आ रहे हैं उनको खींच के रखने के लिए जो फोर्स लग रही है that is actually a surface tension, ठीक है। तो ये स्टूडेंट आपके पास सरफेस टेंशन, सरफेस टेंशन को हम लिखते दिखाते हैं स्टूडेंट गैमा से। अच्छा, इसकी जो यूनिट बनेगी वो क्या बनेगी स्टूडेंट, फोर्स की यूनिट क्या होती है न्यूटन, और लेंथ की यूनिट होती है मीटर, तो न्यूटन पर मीटर या न्यूटन डॉट मीटर इनवर्स भी आप इसे लिख सकते हैं, सही है। और एनर्जी की यूनिट होती है जूल और एरिया की यूनिट होती है मीटर स्क्वायर, तो मीटर स्क्वायर को आप ऊपर ले जाएं तो मीटर इनवर्स स्क्वायर भी हो सकता है। तो न्यूटन मीटर और joule dot metre inverse square, ये दोनों किसकी यूनिट हो सकती है स्टूडेंट आपके पास, ये दोनों जो है यूनिट हो सकती है सरफेस टेंशन की। अच्छा, सरफेस टेंशन के स्टूडेंट अगर आप बात करिएगा तो अगेन इसका चार्ट आपकी बुक में मौजूद है, ठीक है। इसका चार्ट जो स्टूडेंट आपके बुक में मौजूद है, now it is, uh, your assignment actually कि आपको मुझे बताना है जो आपका एग्जैक्ट आपका जो ग्रुप बना हुआ है, ठीक है, आप वहां पर मुझे बताएंगे कि सर सबसे ज़्यादा जो सरफेस टेंशन है वो वाटर का है या इथाइल अल्कोहल का है या फिर क्लोरोफॉर्म का है या फिर सबसे कम एसीटोन का है या फिर सबसे ज़्यादा मरकरी का है या सबसे कम मरकरी का है, किसका क्या है, ये आपने मुझे असेंडिंग ऑर्डर और डिसेंडिंग ऑर्डर दोनों में ग्रुप पर बताना है, ठीक है भाई। अच्छा, काफ़ी ज़्यादा गर्मी आज और पढ़ाना भी बड़ा टफ हो रहा है। सरफेस टेंशन की डिस्कशन करते हुए स्टूडेंट एक एमसीक्यू जो आपके पास बड़ा पूछा जा सकता है या पूछा गया है, इफेक्ट जो होते हैं ना सरफेस टेंशन के वो पूछे जाते हैं। इफेक्ट, दो इफेक्ट इसके मेजरली तौर पर हम नोट करते हैं, और वो दो इफेक्ट कौन-कौन से स्टूडेंट, पहला इफेक्ट लिक्विड जो राइज होता है कैपिलरी ट्यूब के अंदर, ये क्यों होता है, ड्यू टू सरफेस टेंशन, ये पहला इफेक्ट है सरफेस टेंशन का, ये इसकी एप्लीकेशन भी आप कह सकते हैं। और जो student freely falling drop of liquid spherical क्यों होता है, सही है, स्फेरिकल इसलिए होता है because जो सरफेस होता है ना एक जो लिक्विड ड्रॉप का, उसके ऊपर यानी कि उसके बिल्कुल बाहर के साइड सरफेस के साइड जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको अंदर वाले मॉलिक्यूल क्या करते हैं अपनी तरफ खींच के रखते हैं, और अंदर की तरफ खींच के रखने की वजह से क्या होता है, इन मॉलिक्यूल्स का जो शेप इस तरह से आपके पास जो है स्टूडेंट इस तरह का हो जाता है ये ड्रॉप ऑफ लिक्विड। अच्छा, ड्रॉप ऑफ लिक्विड गिरता है इस तरह से, लेकिन हो जाता है इस स्फेरिकल की तरह, मतलब हर तरफ से मॉलिक्यूल ने क्या किया, इसको अंदर की तरफ खींचा, खींचने के बाद ये किसमें कन्वर्ट हो गया, इस तरह से स्फेरिकल इन शेप हो गया। अच्छा, स्फेरिकल इन शेप ही क्यों होता है, because sphere has smallest area to volume ratio. ये वाली बात याद रखिएगा, ये एमसीक्यूज में आपके एनटीएस के पास पेपर में पूछा जा चुका है, सही है। Freely falling drop of liquid is spherical, why, इसलिए because जो स्फीयर होता है, सही है, स्फीयर में जाने के बाद तमाम मॉलिक्यूल्स की energy as compare to in other shapes के लिहाज से क्या हो जाता है, कम हो जाती है। यानी कि शेप्स जो है ना उसमें भी एनर्जीज का डिफरेंस होता है। सबसे जो स्टेबल स्टेट होती है, यानी कि सम, ये समझ लें कि सबसे ज़्यादा स्टेबल फॉर्म में जो आपके पास शेप होती है ना बेटा, वो होती है स्फेरिकल इन शेप, ठीक है स्टूडेंट। अब जो है क्या नाम है इसका, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लें ताकि फिर हम जो है अपने टॉपिक की डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। और दो मिनट का गैप है स्टूडेंट आपके पास, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लें, देन फिर हम जो इसके आगे बढ़ेंगे।
ओके स्टूडेंट, सो विस्कोसिटी और सरफेस टेंशन के बाद अब हम जो student liquid state of matter को आगे बढ़ाते हुए अब मैं नेक्स्ट टॉपिक को आपके साथ डिस्कस करूंगा, and that is the vapour pressure. Student vapour pressure की जब मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा तो वेपर प्रेशर, अ, बेसिकली है क्या, देखिएगा। State Of Matter की जब डिस्कशन चल रही है तो State Of Matter की डिस्कशन के दौरान आपको मैं ये बताऊं कि भाई अगर आप कोई प्रोसेस क्लोज कंटेनर में करते हैं, ठीक है, और क्लोज कंटेनर में जब आप अपने प्रोसेस को परफॉर्म कर रहे हैं और सब्सटेंस को आपने हीट करना शुरू कर दिया, सही है, सब्सटेंस आपके पास कहाँ है, क्लोज कंटेनर में, ये कंटेनर हो गया आपके पास और इस कंटेनर को आप कर दें क्लोज्ड, ये आपने कर दिया कंटेनर क्लोज। अब जो अंदर सब्सटेंस पड़ा है आपके पास, आप जब हीट देंगे तो इसके मॉलिक्यूल क्या होंगे, यहाँ से निकल कर जाएंगे ऊपर और ऊपर जमा होना शुरू हो जाएंगे। ऊपर जमा होने के बाद वापस क्या होगा, ये कंडेंस होकर दोबारा से क्या होगा, लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएंगे। तो जब ऐसा इक्विलिब्रियम आपके पास स्टूडेंट आ जाएगा कि जितने मॉलिक्यूल्स आपके पास यहाँ पर सरफेस पर जा रहे होंगे उतने ही मॉलिक्यूल आपके पास जब वापस कन्वर्ट होकर लिक्विड फॉर्म में आ रहे होंगे, it means at that time a equilibrium has been established.
इस पॉइंट को मैं क्या कह रहा हूँ स्टूडेंट कि आपके पास इक्विलिब्रियम एक आ चुका है और इस इक्विलिब्रियम पर हो क्या रहा है, इस इक्विलिब्रियम पर रेट ऑफ एवापोरेशन इक्वल हो चुका है स्टूडेंट रेट ऑफ कंडेंसेशन के, सही है। इस टाइम पर स्टूडेंट जितने भी वेपर्स यहाँ पर मौजूद हैं वो वेपर्स जो प्रेशर अप्लाई करेंगे, जितने भी वेपर्स उस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं और उस वक्त ये जो प्रेशर अप्लाई करेंगे वही प्रेशर स्टूडेंट आपके पास कहलाएगा वेपर प्रेशर, ठीक है। यानी एट इक्विलिब्रियम, यानी कि जब आपके पास मॉलिक्यूल जितने आपके पास गैशियस फॉर्म में कन्वर्ट हो रहे होते हैं उतने ही मॉलिक्यूल जब आपके पास लिक्विड फॉर्म में वापस कन्वर्जन स्टार्ट कर देंगे, मतलब जितने मॉलिक्यूल गैशियस फॉर्म में कन्वर्ट हो रहे हैं उतने मॉलिक्यूल वापस लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होना शुरू हो गए, तो इक्विलिब्रियम आपके पास आ गया, मतलब जितना जा रहा है उतना वापस आ जा रहा है, जितना जा रहा है उतना वापस आ जा रहा है। तो उस वक्त वेपर्स जो प्रेशर अप्लाई करेंगे वेसल की वॉल्स पर, वो प्रेशर स्टूडेंट आपके पास कहलाएगा वेपर प्रेशर बेसिकली, ठीक है। अच्छा, वेपर प्रेशर की एक फिक्स वैल्यू आपके पास आपकी बुक में मौजूद है जो कि एमसीक्यूज के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है। 20 डिग्री सेल्सियस पर जो वेपर प्रेशर आपके पास होता है स्टूडेंट, ये वेपर प्रेशर होता है 17.5 टॉर। अच्छा स्टूडेंट, अभी वाली जो क्लास है ये प्योरली सिंध बोर्ड से रिलेटेड आपके पास जो है स्टूडेंट, यहाँ पर मैं टॉपिक लिक्विड पोर्शन से डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्लास जो हमारी होगी उसमें लिक्विड पोर्शन के अकॉर्डिंग जो सिंध बोर्ड के अलावा जो मजीद आपको कॉन्सेप्ट पता होने चाहिए, ठीक है, जिसमें बैरोमीटर का क्या रोल है, मैनोमीटर का क्या रोल है, उसमें कैलकुलेशन आप किस तरह से करते हो, ठीक है, वो तमाम डिस्कशन इंशाल्लाह मैं आपसे ज़रूर करूंगा, ठीक है। तो परेशान होने की जरूरत नहीं कि सर आप जो है सिर्फ सिंध बोर्ड हमें पढ़ा रहे हैं लिक्विड पोर्शन के अंदर। जी बिल्कुल, अभी अभी की क्लास है, फिलहाल मैं सिर्फ सिंध बोर्ड पढ़ा रहा हूँ। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि मैं अभी क्लास में सिंध बोर्ड के अलावा कुछ और पढ़ा रहा हूँ, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि मैं आपको ये कह रहा हूँ कि भाई सिर्फ सिंध बोर्ड ही पढ़ाऊंगा और कुछ नहीं पढ़ाऊंगा। तो बेटा अभी की क्लास में हमने जो लिक्विड पोर्शन है, ठीक है, उस लिक्विड पोर्शन को सिंध बोर्ड के अकॉर्डिंग कवर किया और नेक्स्ट क्लास में इंशाल्लाह जो है हम आपके साथ जो है जो लिक्विड पोर्शन का जो सिंध बोर्ड के अलावा मजीद चीज़ें हैं वो मैं आपके साथ डिस्कस ज़रूर करूंगा, ठीक है। अच्छा, वेपर प्रेशर को स्टूडेंट मेजर करने के लिए जो डिवाइस आपके पास इस्तेमाल होती है वो या तो बैरोमीटर होती है, ठीक है, या फिर स्टूडेंट आपके पास मैनोमीटर होता है, सही है। अब ये दो अलग अलग डिवाइस हैं, एक है बैरोमीटर, एक है मैनोमीटर, लेकिन रोल क्या है बैरोमीटर का और मैनोमीटर का रोल क्या है, यानी कि बैरोमीटर कहाँ पर वेपर प्रेशर को मेजर करता है और मैनोमीटर कहाँ पर वेपर प्रेशर को मेजर करता है, तो दोनों का रोल डिफरेंट है, सही है। दोनों काम एक ही कर रहे हैं, दोनों का काम एक ही है कि भाई दोनों का काम ये है कि वेपर प्रेशर को मेजर करना, लेकिन कौन सा वेपर प्रेशर कौन मेजर करेगा और कहाँ करेगा। देखिए अगर इनसाइड द वॉल की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, इनसाइड द, यानी कि इनसाइड द कंटेनर की अगर मैं बात कर रहा हूँ, तो जो मैनोमीटर है स्टूडेंट ये इनसाइड द कंटेनर मेजर करता है, जबकि जो बैरोमीटर है ये इन्वायरमेंट में जो खुली फिजा है आपके पास, उस इन्वायरमेंट के अंदर जो वेपर्स हैं उनका प्रेशर मेजर करने के लिए बैरोमीटर इस्तेमाल होता है। तो अगर स्टूडेंट आपके पास एमसीक्यू आएगा बैरोमीटर और मैनोमीटर का, तो आपने जो है पहले देखना है कि आपसे पूछा क्या जा रहा है। वेपर प्रेशर हम किसके जरिए से मेजर करते हैं, वहाँ ऑप्शन में या तो बैरोमीटर होगा या तो मैनोमीटर होगा, और अगर बोथ ऑफ दीज का ऑप्शन हुआ तो बोथ ऑफ दीज। लेकिन अगर क्वेश्चन ये पूछा गया भाई वेपर प्रेशर ओपन एनवायरनमेंट का हम मेजर करने लगे हैं, बताओ ओपन एनवायरनमेंट का वेपर प्रेशर कौन मेजर करेगा, तो ओपन एनवायरनमेंट का वेपर प्रेशर आपके पास बैरोमीटर मेजर करता है स्टूडेंट, मैनोमीटर नहीं करता। मैनोमीटर क्या करता है student, inside the container vapour pressure को मेजर करता है, ठीक है। अच्छा, यहाँ तक स्टूडेंट मैंने आपके पास वेपर प्रेशर की भी डिस्कशन कर ली। मैं देखता हूँ मेरे पास टाइम कितना है। अगर हमारे पास अबाउट टाइम नहीं, अब हमारे पास मजीद और टाइम नहीं है, ठीक है, कि मैं मैनोमीटर का रोल आपके साथ डिस्कस करूँ। मैनोमीटर की पूरी डायग्राम आपको एक्सप्लेन करनी पड़ेगी और मैं कोशिश करूँगा कि उस पर टाइम ज़्यादा ना लगाऊँ, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास जो होगी वहाँ फिर मैं आपको कंप्यूटराइज बेस यानी कि जो कंप्यूटर की स्क्रीन पर आपको समझाने की कोशिश करूँगा ताकि आपको ईजिली तौर पर समझ आ जाए, ठीक है भाई। तो स्टूडेंट फिलहाल अभी की क्लास को हम यहाँ तक रखते हैं जिसमें हमने लिक्विड पोर्शन को कवर अप किया। और स्टूडेंट मेरी कोशिश है कि मैं कल भी आप लोगों की एक क्लास जो है कंडक्ट करूं, और ऐसा भी हो सकता है मे बी कि मैं आप लोगों को जो है तीनों क्लासेस आपकी मैं कंडक्ट करूं, उसमें हो सकता है कुछ लाइव ले लूँ, हो सकता है कुछ रिकॉर्डेड दे दूँ, लेकिन मेरी कोशिश है कि मैं कल तीनों क्लास आपकी कल संडे को तीनों क्लासेस और मज़ीद प्रोवाइड करूँ, यानी कि तीन क्लास आपकी वीक वाली और तीन क्लास आप लोगों को रिकॉर्डेड, यानी टोटल छः लेक्चर्स आपको मैं देने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो स्टूडेंट आई होप के वो लेक्चर मैं आप लोगों के लिए क्रिएट कर पाऊँ। And thanks a lot students for joining the class. I hope के सब कुछ क्लियर होगा, कोई परेशानी नहीं है फ़िलहाल। मैं देख लेता हूँ एक बार चैट बॉक्स।